नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो शॉर्ट एंड स्वीट होगी, पर उसमें हम काफ़ी सारी चीज़ें कवर करेंगे, ना केवल शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम कैसा जा रहा है, हम साथ ही साथ ये जो फंड आ रखा है बड़ा वाला, जिसके बारे में हमने कल चर्चा की थी कि बहुत सारे बिटकॉइंस शायद यूएस गवर्नमेंट के द्वारा बेचे जा सकते हैं, और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चार्ट जो कि है स्टॉक आरएसआई के बारे में, जो लोग सीखना चाहते हैं उनके लिए अच्छा वीडियो होगा सेकंड हाफ में, जहां हम स्टॉक आरएसआई के ट्रेंड के बारे में बात करेंगे। तो छोटा वीडियो है पाँच मिनट का, बट बहुत ही एक्साइटिंग है, तो पूरा वीडियो देखने का देखिएगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो आपको पता है क्या करना है, बेल आइकन दबाना है, सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करना है अगर पसंद आता है तो। I am sure ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा। और उससे पहले दोस्तों, आप जानते हैं हमारे बहुत सारे चैनल्स हैं वेरियस लैंग्वेजेस में, अगर आप उन चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप ज़रूर जुड़िए जिस भी भाषा को आप जानते हैं। और अगर आप उन चैनल को, चैनल के लिए कंटेंट क्रिएट करना चाहते हैं तो भी आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ये फॉर्म आपके लिए उपलब्ध है डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो उसका फ़ायदा उठाइए और जो है इस यूनिवर्स का हिस्सा बनिए। Now let's let's jump into the price action. दोस्तों, बिटकोईन जो है पिछले दो हफ्ते में ऑलमोस्ट चालीस परसेंट पंप किया है, बत्तीस हज़ार डॉलर से चवालीस पैंतालीस हज़ार डॉलर पर आया है। ये केवल इसी करेंसी में हो सकता है, इसी क्रिप्टो इंडस्ट्री में हो सकता है कि इतने बड़े-बड़े पंप आते हैं। और पिछले दो दिनों से जो है थोड़ा साइडवेज मूवमेंट है, हालांकि प्राइस इंटैक्ट है अपनी रेंज के अंदर पैंतालीस और तैंतालीस हज़ार के बीच में, पर ज़रूर मार्केट में नर्वसनेस है। जो हमने कल बात करी थी बिटफिनेक्स, बिटफिनेक्स का जो ऑलमोस्ट एक लाख बीस हज़ार बिटकॉइंस का जो हैक था, जो बिटकॉइंस रिसीव कर लिए हैं, रिकवर कर लिए हैं डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस यूएस ने, अब वो तीन सिनेरियो हैं, या तो वो ओपन मार्केट में बेचेंगे जो बहुत ही नेगेटिव है, या फिर वो अपने पास रिटेन करेंगे और अनाउंस कर देंगे कि हम बेचने वाले नहीं हैं, तो बहुत ही पॉजिटिव है, या तो वो ये बोलेंगे कि हम बिटफिनेक्स को वापस कर देंगे, तो वो भी नेगेटिव है, which is as good as selling. तो तीनों सिनेरियोज पे हमारी पैनी निगाह है, न्यूज़ अलर्ट्स, आर्टिकल्स सब जो है देखे जा रहे हैं और आपको सबसे पहले बताया जाएगा, इसलिए आपका इस चैनल से जुड़ना ज़रूरी है ताकि आपको ये फटाफट से पता चले एक लाइव अपडेट के अंदर जो हम अपने ग्रुप पर भी डालते हैं और साथ ही साथ जो है हम कम्युनिटी सेक्शन में भी डालते हैं यूट्यूब के, जो आपको अपने वॉल पे दिखाई देता होगा, तो ताकि आप इन अपडेट्स को प्राप्त कर सकें। तो इस समय जो है मार्केट की सूरत हाल वही है जो हमने आपको पहले बताया था, सपोर्ट अच्छी खासी है बयालीस पे, बयालीस हज़ार डॉलर पे नीचे नहीं जाना चाहिए, और ऊपर की तरफ जो है हमें पैंतालीस हज़ार छः सौ पे करीब रेजिस्टेंस है, जो एक इंपॉर्टेंट लेवल है तोड़ने का। खैर ये तो रही शॉर्ट टर्म की बात दोस्तों, लॉन्ग टर्म के लिए समझिए, क्योंकि मैं हमेशा जो है हॉडलर्स को पसंद करता हूँ ट्रेडर से ज़्यादा, जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं। बहुत ही अच्छी न्यूज़ है यहाँ पर हमारे लिए। क्या ट्रेंड मैं आपको यहाँ दिखाने वाला हूँ इस चार्ट में, जो कि हमारा लॉन्ग टर्म चार्ट है, यानी कि फोर डेज फ्रीक्वेंसी का चार्ट है। इसमें एक, एक ट्रेंड दिखाई दिया है आरएसआई का। आरएसआई ने जब भी हायर हाई बनाया है पास्ट में, उसके बाद जो है एक्सपोनेंशियल बुल रन मार्केट में आए हैं। उसका डे वाइज भी हम देखेंगे कि जो बुल रन है उसके बाद की पीड़ा जो है वो कितने समय तक रहती है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले आपने 2017 में देखा कि स्टॉक आरएसआई ने हायर हाई बनाया था नवंबर में, और उसके बाद हमें पीक आने के बाद करीब 570 दिनों का जो है वो लल पीरियड या डिक्लाइन मिला। इसके बाद दोबारा से बिटकॉइन ने पहली बार हायर हाई बनाया 2019 में। हायर कहाँ पर बनाया? आरएसआई के अंदर। आरएसआई क्या होता है? रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, कि जो प्राइस में जो पंप आ रहा है उसके पीछे कितनी वॉल्यूम है, कितना ज़्यादा मार्केट लगी हुई है, बाइंग ऑर्डर्स कैसे हैं, वो सारा मिला के एक जो है फॉरवर्ड लुकिंग एक इंडिकेटर है। तो 570 दिन के बेयरिश टाइम के बाद बिटकॉइन ने हायर हाई बनाया और, और दूसरी बार जो है उस हायर हाई के बाद पाँच सौ इक्यानवे दिनों के बाद बिटकॉइन ने हायर हाई बनाया फरवरी दो हज़ार, <clears throat> जनवरी से फरवरी 2021 में, करीब एक साल पहले। अब उसके बाद अगर हम देखें तब से अब तक करीब पाँच सौ तिरानवे दिन हो चुके हैं दोस्तों। अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट कर रही है, हिस्ट्री कोई भी इंडिकेशन है, तो पाँच सौ तिरानवे दिन हो चुके हैं बिटकॉइन ने हायर हाई नहीं बनाया है। और एग्जैक्टली वही अगर पिछला ट्रेंड देखें 570 दिन का, पाँच सौ इक्यानवे दिन का, तो उस ट्रेंड के हिसाब से करीब साढ़े छः सौ दिनों में हायर हाई अगला बनना चाहिए, जो कि करीब करीब अगस्त, 13 अगस्त से 17 अगस्त के बीच में आ रहा है। तो क्या हमारे बिटकॉइन का जो पीक बनेगा वो 13 से 17 अगस्त के बीच में बनेगा? और हायर हाई जो है मुझे लगता है कि अगले 30 दिन में हम हायर हाई बना लेंगे अगर प्राइस ऊपर जाता रहा तो। उसके बाद जो पीक आएगा हायर हाई का वो 13 से 17 अगस्त के बीच में आएगा। देखने वाली बात है कब कहाँ तक ये प्राइस जाता है। बहरहाल स्टॉक मार्केट हमारी अच्छी दिख रही है, बिटकॉइन ने शॉक को ऑब्जर्व कर लिया है, यहाँ पर ऑब्जर्व कर लिया है, यहाँ पर जो मार्केट जो है बिटफिनेक्स की रिकवरी, हैक रिकवरी के बाद जो है पैनिक नहीं की है। अगर स्टॉक मार्केट को देखें तो स्टॉक मार्केट यहाँ पर अच्छा खासा चल रहा है, तो कोई खतरे वाली बात नहीं है। यहाँ पर केवल हमें एक अनाउंसमेंट की दरकार है कि यूएस गवर्नमेंट आके बोल दे कि भैया हमने अपने ट्रेजरी रिजर्व में रख लिया बिटकॉइन को और हम बेच नहीं रहे हैं। इसके बाद इस न्यूज़ से आप समझ सकते हैं क्या होगा। कमेंट करके बताइए, अगर यूएस गवर्नमेंट आज ये कमेंट कर देती है, ये न्यूज़ निकाल देती है, अनाउंसमेंट कर देती है, तो मार्केट में क्या होगा। उसके बाद हम अच्छा खासा ट्रेड लेंगे, आप अभी भी ले सकते हैं अपने रिस्क को कंट्रोल करके, बट हम अच्छा खासा लॉन्ग जो है तब लेंगे जब ये मार्केट में न्यूज़ आती है या बयालीस हज़ार की सपोर्ट हिट होती है, हम तब भी लेंगे। अगर बयालीस हज़ार की सपोर्ट हिट होती है तो मैं जो है फाइव एक्स पे एक कंजर्वेटिव लॉन्ग लूंगा। आप अपना कमेंट करके बताइए कि आपकी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या होने वाली है। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, लाइक करना मत भूलिएगा। जय हिंद।